आप लोग के हमारे चैनल में गुड़ मॉर्निंग आज हम बना रहे हैं सुभा सुभा नास्ता नास्ता एकदम बना रहे हैं तीखा और चटपटा एक बार बार बनाईएगा आप इस तरीके से कभी नहीं बनाए होंगे नास्ता बनानी के लिए हम एक कर लेते हैं तैयारी तो देखिए फ्रेंट्स वीडियो फूल देखिएगा और लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तहीं हम ले लिए हैं तो तेन आलू ले लिए हैं आप को इस रिश्पी बनाने के लिए टमाटर एक दम पका हुआ होना चाहिए लालe आलू को हम छ्छी लेते हैं आलू को हम क्जा करेंगी यहां ले लेते हैं मसीन यह मस्वींата सब laughed हैं अलू को कदूकस लेंगे कर लेंगे इस तरह से इस तरइश्पी में बहुत एक एकदम अच्छा लगता है खाने में एक वर आप बिलोग भी बनाईए और खाईए मेरे तरह तरह देखिए हम अलू को कदू कर लिए हैं अब इनको हम अची तरह से पानी से धोएंगे पानी से दो तिन पानी दो लेंगे जब तक से हमारा साफ न हो जाए देखिए इस तरह से अब हम रेस्पी के कर लेते हैं तयारी तो रेस्पी को हम तयारी करने के लिए ले लिए हैं यहां हम बेसन तब बेसन अब ही हम दो चमच डाल रहे हैं अभी एक बाई ज्यादा बेसन नहीं डालेंगे हम हम को बाद में जोड़त पड़ेगा तो और ही बेसन लेंगे तो यह अब हम यहां और फोड़ सी डालए के यहांद अधरक को भी आपको कदू कुछ करके डालेंगे आपने पसंद से कोई भी मसाले डाल सकते हैं अगर कोई पसंद रहिए तो आप भाट भी सकते हैं तो यहां थोड़ा सी डाल देंगे कानी पानी पानी हम ज्यादस्ध नहीं डालेंगे ता कि यालू में नमक डाले हैं तो इसी इसी भी पानी चोड़ेगा इसलिए अभी जूर और पानी नहीं लेख सभाई पूर पानी सफोर्ण करी हम पीर भाद में थोड़ा सा ले लेंगे जूर से नहीं कर देना है जितना कि हमको आलु में चपक जाए थोड़ा सा हम डाल देंगे जवाइन मंगराय, यह मीश के हम जदधा नहीं डालेंगे यहां तमाटर के देखिए गोल-गोल काट लिये हैं जदा मोटा भी नहीं कटना है आपको जदा पतला भी नहीं कटना है इस तरह से आपक स्टेल स्टेल म में तो लेकिमी टेल रखेंगे मनास्ती वंच में न और के पुद्ध की स्षट यूपर में जायराम त्यूपर के सबस्टरा के इस रेश्पी को आप पनाईएगा तो देखे फीन से हम इस तरह से आप आप सानी से देख सकते हैं किस तरह से करते हैं आप इस तरह से भी करके बनाईएगा तो फीन हम नीचे से रखेंगे उपर से हम रख देंगे टमाटर के कटा हुआ पीस फिर उनको हम तोपेंगे इस तर पक गया अब हम इनको उलटकर हम उपर से भी पकाएंगे उलटते पुलटते हुए दोनों तरफ से हम पकाएंगे यह आलू और ट्रमाटर के एकदम जबर जस्त नासता है फ्रेंट्स एक बार आप लोग भी बनाईए और खाईए फिर बताईएगा कैसा लग रहा है तो देख यहां अब बन के त्यार हो गया है उपर नीचे हमारे अगदम पक लाल हो गया है तो फ्रेंट्स हम मीडियम आज पर पकाएंगे ना ता हमारा अंदर से टमाटर अगदम पक जाएगा और पका हुआ टमाटर होना चाहिए इस रेस्पी में क्योंकि हमको अंदर डाले है तो अंदर में पकना ही चाहिए तब आपको रेस्पी अच्छा लगेगा थोड़ा सभी काचा टमाटर हैगा तो अंदर नहीं पकेगा इसलिए इस रेस्पी के-लिए आपको पका हुआ टमाटर लेना ए तो यहां देखिए हमारा बन के तयार हो गया है नास्ता तो यह नास्ते पर आप टमाटर के चटनी बना लेजिए चाहे बिदाम का चटनी बना लिए धनीय पत्ता के बना लेजिए कोई सभी चटनी लेकर खाए बहुत ही मुस्त लगेगा अगले वीडियो में मिलेंगे नए